हेलो दोस्तों, मैं हूं जुनैद और आप सभी का स्वागत है आज के इस एपिसोड में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, और अगर आपने ये तीनों चीज़ें सीख ली तो आपको कोई रोक नहीं सकता भैया जॉब लेने से। और मैं आज के इस वीडियो में आपको ये तीनों चीज़ें सिखाने वाला हूँ, कंप्लीटली सिखाने वाला हूँ। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे सिर्फ इतनी है कि इस वीडियो को पूरा देखना, लास्ट तक समझने की कोशिश करना। देखिए, किसी भी बैंक में या फिर किसी भी कंपनी में जॉब लेने के लिए तीन चीज़ें मोस्टली लगती हैं, और अगर आपने इन तीनों चीज़ों पे अपना रोब जमा लिया या फिर इन तीनों चीज़ों को आपने बहुत अच्छे से सीख लिया तो आपकी नौकरी 110% कंफर्म है। देखिए, पहली चीज़ जो है यहाँ पर वो है आपका रिज्यूमे। यानी कि अगर आपने बहुत अच्छे से तैयारी भी कर ली है, बहुत सारी चीज़ें सीख भी ली हैं और आपका पहला स्टेप ही बेकार है, आपका रिज्यूमे ही बेकार है, तो आप अप्लाई करते करते थक जाओगे, आपको नौकरी नहीं मिल पाएगी। पहली चीज़ तो यही है। और इसका ना मैं आपको सॉल्यूशन भी दूंगा, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और बता दूं, अगर आप ग्रेजुएट हो और आपने बहुत दिन से अलग-अलग पोस्ट पे, अलग-अलग कंपनी में या फिर अलग-अलग बैंक के अंदर वीडियोस देख देख के अप्लाई किया है, आपका इंटरव्यू होना तो बहुत दूर की बात है, आपको एक सिंगल कॉल तक नहीं आ रही है कि भैया इंटरव्यू देने आ जाओ, तो आपका यहां पर 100% रिज्यूमे गलत है। सबसे पहले आपको एक बैलेंस्ड सीवी चाहिए या फिर रिज्यूमे चाहिए। अच्छा ठीक है, देखिए अब रिज्यूमे जो है वो फर्स्ट स्टेप इसीलिए है क्योंकि भैया होता क्या है ना, सभी बैंकों में या फिर जितनी भी वेबसाइट है इन सभी के ऊपर एक सर्वर, एक सिस्टम काम करता है, और जब आप अप्लाई करते हो तो वो सिस्टम चेक कर लेता है कि इस रिज्यूमे के अंदर जो रिलेवेंट कीवर्ड्स हैं क्या वो आए हैं या वो नहीं आए हैं। अगर रिलेवेंट कीवर्ड आते हैं तो वो बहुत चांसेस ये होते हैं कि आपका रिज्यूमे सेलेक्ट हो जाए, आपका रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट हो जाए। अगर आपका रिज्यूमे वही है जो आपने साइबर कैफे से बनवाया था 10-20 रुपए देके आज से 2-3 साल पहले, तो उस रिज्यूमे से 2023 के अंदर आपको नौकरी नहीं मिलेगी और उस रिज्यूमे से कभी आपको कॉल भी नहीं आएगी, उसका कोई काम भी नहीं है, उसको अभी कभी फेंक दो, पहली चीज। दूसरी एंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज यह है, आपको चाहिए एक बढ़िया रिज्यूमे। अब आप कह रहे हो सर कैसे बनाएं, कहां से बनाएं, यूट्यूब पे वीडियो तो बहुत सारी देख ली, अगर हम कहीं साइबर कैफे से बनवाते हैं तो वो बंदा हमें वही कॉपी पेस्ट करके दे देता है। तो भैया इसका एक सॉल्यूशन है, ये वाले नंबर आपको मिल रहा है, इस नंबर पर कांटेक्ट करो। 199 रुपीज आपसे चार्ज किया जाएगा एक बेहतरीन बैलेंस्ड ऑफिशियली प्रोफेशनली सीवी का। अभी के अभी कांटेक्ट कर लो और रिज्यूमे बनवा लो, पहला स्टेप आपको कंप्लीट हो गया। आपके पास बढ़िया प्रोफेशनल एक रिज्यूमे आ चुका है। दूसरा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप अब आपके पास है, अगर आपने ये भी सीख लिया तो नौकरी ऑलमोस्ट डन है। और हाँ, मैं आपको अप्लाई करने का प्रोसेस समझाऊंगा वीडियो के लास्ट में, ध्यान से समझना, और वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन भी होगा जिसका आंसर आप हमें कर रहे होंगे। तो दूसरी चीज़ और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, अगर आपने रिज्यूमे भी हमसे बनवा लिया 199 पे करके और आपने इस दूसरी चीज़ पर मेहनत नहीं की तो वो रिज्यूमे भी बेकार जाएगा और आपका टाइम भी ऑलमोस्ट बेकार चला जाएगा। दूसरी चीज़ है कम्युनिकेशन स्किल्स। देखिए, बैंकिंग फील्ड में अकाउंट्स ओपन करना या फिर और छोटे मोटे काम करना आजकल बंद हो गए हैं ऑलमोस्ट। सारी चीज़ें हम घर बैठे बैठे कर रहे हैं।
तो भैया अकाउंट ओपन करने के लिए जॉब वगैरह नहीं है। मोस्टली जो जॉब्स हैं बैंकिंग फील्ड में, वो ज़्यादातर जॉब्स जो है भैया लोन डिपार्टमेंट में, ठीक है, कहीं ना कहीं सेल्स में ज़्यादातर आपको देखने के मिल रहे हैं, because bank को चाहिए प्रॉफिट और प्रॉफिट आएगा सेल्स लेने से, सेल्स करने से। तो आपको भी सेल्स के ही डिपार्टमेंट में जाना पड़ेगा। बहुत सारे नाम ऐसे हैं वैकेंसी के, पोस्ट के, जैसे रिलेशनशिप मैनेजर, अब सोच रहे होगा बंदा बहुत तगड़ी पोस्ट है, लेकिन घूम फिर के कहीं ना कहीं सेल्स ही करनी पड़ती है भैया। तो ये एक बात ध्यान रखना। तो सेल्स में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली स्किल अगर कोई है तो वो है आपकी communication skills, good communication skills. जी हाँ, कम्युनिकेशन स्किल्स आना इतना ज़रूरी है। अगर आप जानते हो भारत के करंट प्रधानमंत्री यानी कि नरेंद्र मोदी जी को दो बार से लगातार प्रधानमंत्री बन रहे हैं, because वो एक अच्छे लीडर के साथ साथ बहुत तगड़ी कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में जानते हैं, लगातार घंटों घंटों माइक पर बोलते हैं। देखिए बहुत सारे लोग कमेंट्स में लिखेंगे भैया स्क्रिप्ट होती है उनके पास, अगर मैं आपको स्क्रिप्ट दे दूं ना कि बोलो जरा माइक पे जाके, भाई पसीने निकल जाएंगे, बोलना मुश्किल हो जाएगा स्क्रिप्ट लेके भी, ठीक है। तो इसी चीज़ के लिए मोदी जी का उदाहरण दिया है कि अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करो, इफेक्टली करो। मोदी जी ने कहा कि भाई आज रात को सब लोगों को ताली और थाली बजानी है और चिराग जलाना है और दिया जलाना है। भाई सारा हिंदुस्तान इसी काम पे लग गया। और एक आप हो जो एक एचआर को कन्विंस नहीं कर सकते, अगर आपको बोल देगा ये पेन बेच के दिखाओ तो आप इधर उधर देखोगे यार कैसे बेचे कैसे बेचे। तो ये एक स्किल्स है जिसको कहते हैं कम्युनिकेशन स्किल्स, ठीक है। राहुल गांधी एक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ बंदा है, ठीक है। वो बंदा पीएम बनने के लिए सोच रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है, लेकिन नहीं हो पा रहा है। क्यों? क्योंकि बोलना तो आता है उसको, लेकिन वो इतने अच्छे तरीके से नहीं बोल पाता है। बहुत अच्छा पढ़ा लिखा है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी मोदी जी कम पढ़े लिखे आदमी है, लेकिन फिर भी बहुत तगड़ी कम्युनिकेशन स्किल्स करना जानते हैं, बात करना जानते हैं, लीडरशिप है उनके अंदर एक्चुअली। तो आपके अंदर भी ये एक सिंगल स्किल बहुत ज़्यादा कूट के भरी हुई होनी चाहिए, जिसका नाम है कम्युनिकेशन स्किल्स। बात करने का तरीका, बॉडी लैंग्वेज आपकी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए हमने एक बुक लिखी है, मात्र फोर्टी नाइन रुपीज। आप जाएंगे first link in the description box, purchase कर लेंगे। उस 80 पेज की किताब के अंदर सारे के सारे तरीके लिख के दिए हैं भैया, और उसकी क्या वैल्यू है, कैसे सीखना है, कैसे इंप्रूव करना है, कैसे प्रैक्टिस करनी है, सब कुछ बताया है। फटाफट से सीख लीजिए communication skills, first link in the description box. दो चीजें क्लियर हो गई। पहला स्टेप था आपका रिज्यूमे सीवी, दूसरा स्टेप है आपका कम्युनिकेशन स्किल्स। रिज्यूमे जो आपकी हेल्प करेगा वो करेगा एक इंटरव्यूअर की कॉल तक के लिए कि भैया आ जाओ इंटरव्यू दे दो। और दूसरी जो स्किल्स है वो आपकी हेल्प करेगी एक इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए, एक जॉब पकड़ने के लिए। आपको कॉन्फिडेंस यहां से यहां हो जाएगा जब आप किसी के सामने बात करते हो, जब किसी के सामने बोल पाते हो। तीसरी स्किल्स जो है हमारे पास, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसी एक सिंगल स्किल की वजह से मैंने खुद जॉब ली है पचास हजार रुपये महीना की सैलरी पर। और इसके अलावा जो मुझे बेनिफिट्स मिल रहे थे कंपनी से वो मैं नहीं गिनवाना चाहूंगा, क्योंकि कार, बंगला, गाड़ी ये सब था। लास्ट स्किल हमारे पास है ड्रेसिंग सेंस। देखिए किसी ने बिल्कुल सच कहा है कि भैया किसी बुक को उसके कवर से देखकर अंदाजा नहीं लगाया जा सकता।
बिल्कुल सही बात है भाई। अब ये बुक है हमारे पास, इसके अंदर क्या लिखा है, मैंने सोचा था बहुत बढ़िया होगी, वाकई बढ़िया भी है, लेकिन शुद्ध हिंदी में आ गई, ठीक है। अब इसको समझना एक एक चीज़ को बड़ा मुश्किल है, वो बात ठीक है अपनी जगह पर, लेकिन इसका कवर कैसा है, सिंपल सा लिखा हुआ है। अब इसके कवर से इस बुक की कीमत हम नहीं लगा सकते, बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, कभी-कभी सही होने के साथ-साथ आपको थोड़ा गलत भी होना चाहिए। अगर आप कपड़े अच्छे पहने हुए होंगे तो एचआर जो है आपको वो कहीं ना कहीं आपको देख के थोड़ा खुश होगा कि यार बंदे को कम से कम कपड़े पहनने की तो तमीज़ है। देखिए, मैं एक कंपनी में काम करता था, एक जॉब करता था, तो वहाँ पर एक इंजीनियर भी था। अब इंजीनियर सरकारी अधिकारियों से मिलता था जाकर के, और मैं भी मिलता था, ठीक है। तो मैं ज़्यादातर फॉर्मल कपड़े पहनता हूँ ऑफिस टाइम में, ऑफिस टाइम के बाद, फिलहाल तो घर पे हैं तो चलो ठीक है कुछ भी पहन लो। लेकिन मैं जब ऑफिस जाता हूँ तो भैया जाहिर सी बात है सभी फॉर्मल पहनते हैं। तो हमारे इंजीनियर साहब जब सरकारी अधिकारियों से बात करते थे तो वो अपनी टी शर्ट को, शर्ट को यहाँ कर लेते थे और ऐसे खुजाते हुए बात करते थे, जो कि एक बहुत ही गलत निगेटिव इंप्रेशन जाता है। तो हमारे बॉस बोलते थे कि जुनैद भाई कम से कम आपको कपड़े पहनने की तो तमीज़ है, और ये हमारा इंजीनियर है, तुमसे ज़्यादा पढ़ा लिखा है, तुमसे ज़्यादा हाई सैलरी दे रहे हैं हम इसको, और ये फिर भी देखो सरकारी अधिकारी के सामने कैसे बात करता है, कहीं को लगता है ये इंजीनियर है। तो यार तुम्हारे कपड़े बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं हर चीज़ में, हर इंप्रेशन में, हर जगह पर कपड़े बढ़िया पहन के जाओगे लोग आपको देखेंगे ही देखेंगे। अगर आप यही सोचते हो कि नहीं यार कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो ये आप बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हो। आज से ही इन तीनों चीज़ों को इंप्रूव करना शुरू करोगे और एक महीने तक डेली प्रैक्टिस करोगे, एक महीने तक डेली अप्लाई करोगे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके पास एक तगड़ी जॉब होगी, कम से कम बीस हज़ार रुपये तनख्वाह के हिसाब से। अगर आपने हमसे रिज्यूमे बनवाया, हमारी कम्युनिकेशन स्किल की बुक परचेज की, हमारे कहने से अपने कपड़े सुधार लिए। I hope आज की इस वीडियो ने आपकी ज़िंदगी में सिर्फ एक परसेंट वैल्यू ऐड की होगी, मैं ये मानता हूँ। अगर हाँ तो please hit the like button. प्रवचन यहीं तक थे, समाप्त हुए। धन्यवाद।